हाई कोड वलो नशा माफिया दी जांच करनली बनाए गई एसाइटी दे इंचार्ज सिदार्थ चटोपा दे आई वलो सुरेश रोडा पंजाब दे डीजीपी सुरेश रोडा ते लगाएगे इल्जामा तो बाद पंजाब सिरकार नू काफी किरकरीदा सामणा करना प्यार पंजाब दे मोकमांतरी कैप्टन मरंदर सेंग ने सारे डीजीपी दे नाड़ एक मीटिंग किती है आते उस मीटिंग तो बाद सारे डीजीपी चोप दखाई दिते आप से पूछी है मीडिया अपने बता दिया है मैंने क्या बताना है आप आपने बादची आइसारा आप देखिए हाई कोट का मैंटर हाई कोट में है यहां का मैंटर सेंग सब्सक्राइब किया गया है आइम नोबडी तो चेंज दा यह जो मीटिंग में मेडिया ड्वाइजर आपको परीफ कर ठीक है दोपर सारा इशू ना इस इस आपने अपना नाम भाप से लिए अजी के दे प्रिंसिपल अम नैच्छो जस्टिस अगर मिवाद खड़ा होंदा है डीजीपी इसका स्थे तक किस तरह देखो तोड़ते विश्वास कर रही है ना सिर्फ डीजीपी नहीं एस नू लेके सरकार नूवी कोई वी जवाब नहीं सोज रहा जदो कैबिन मंत्री सादू सेंग तरम सो तो एस बारे पुछया गया ता उन दा कहना है कि उन शासन किसे नूवी पांगन नहीं करन देता जाएगा आते जेकर कोई एस तरह करेगा ता कारवाई जरूर होएगी पुलस हो या कोई हो डिपार्टमेंट हो किसी भी डिपार्टमेंट में उन शासन भंग होगा जो उन शासन भंग करेंगे उनके खलाफ कारवाई होगा और यह यह तो सरकार की बात है परिवार का ही उन शासन भंग हो जाए तो वह प्रवार भी ख जादा केना है के कैप्टन अमरंदर सेंग बिना जांचतों डीजी पिया नूं क्लीन चट के में दे रहे ने उत्थे वी ओही रोल अमरंदर सेंग जिदा बिक्रम जीतिया नूं बचाया जा रहा है एन उसे ही तरह नाल डीजी पी सुरेश रोडा ते दिनकर गुपता नूं बिना किसे इंकोईरी तो बिना किसे जांचतों कैप्टन अमरंदर सेंग क्लीन चिट देंदे उत्तर आए उल्टा जिडे विसल ब्लोवर्ज ने जना लोगां ने आनके सारी नश्यां दी तसक्रीदे ताथ लोगां चले आंदे के चेहरी हाई कोट फिज लेके आए उन आन पर दान सिमर जी सिंग बैस भी कैप्टन अमरंदर सेंग ते निशाने साध रहने उन दा कहना है के कैप्टन अमरंदर सेंग उन कोज नहीं कर साकते समसले ते कोट नूँ कुछ करना चाहिए इस मसले बारे तो अनूँ एक वार फेर तो थोड़ी जानकारी देन दी कोशिच कर देया दरसल हाईकोन ने एक स्पेशल एन्वेस्टिकेशन टीम बनाई सी जो के नशा माफिया दी जांच कर ली बनाएगे सी आते उस दापर दान सिदार्स चटोपादे आयनू लगाया गया सी कोट वेच स्दार्स चटोपादे आयने अपना ब्यान देन देया एक या सी के पंजाब दे डीजीपी सुरेश अरोडा आते डीजीपी दिनकर गुपतावी एस मसले वेच यानि के नशा माफिया दे मसले दे वेच जांच देके रेवेच आये होईने यान फेर वेच जांच देके रेवेच आगया है तेस तो बाद कैप्टन मरंदसें नू कोई वी जवाब नहीं सोज रहा सी पर मसला वद्धा वेच कि होड़ कैप्टन मरंदसेंग ने इनना डीजीपी अंदी मीटिंग सदी है मीटिंग दे वेच की होए है एसनु लाएके कोई वी डीजीपी बोलननू त्यार नहीं है क्या जा रहे है के कैप्टन मरंदसेंग ने इनना डीजीपी न सक्त ताड़ना कीती है के मीडिया वेच जाके जहा कोई वी वी ब्यान ना देता जावे जैसे नाल पंजाब पुलस अते पंजाब सरकार नू शरमसार होना पवे इनन सब्धी किरकरी होए इसे करके डीजी प्याने कोज भी बोलन तो इनकार कार देता है पर सब्धे वेच देखन वाली गाल एके ASIT ता चलो कोड ने बनाई छी पर STF जोके हर प्री सिदू धी सब्सक्राइब पंजाब पंजाब दे लोकां दे सामने लेंगे या फिर इस मसले ते भी पोचा फेर देता जाएगा इस बारे तो अडिक रहे है इस वीडियो ते कमेंट करके अपनी राये जरूर देओ जेकर तुसी एसे तरहाई दपंजाब टीवी तो निर्पाक तरीके दराल खबरां देख देराना चोंदे ओता इस चैनल नूँ यूट्यूब ते सब्सक्राइब जरूर करलो अटे जेकर तुसी ए वीडियो फेस्बुक ते देख रहे होता फेस्बुक ते साड़ा दपंजाब टीवी नादा पेज भी है उस पेई नू लाइक करलो मैं जाज्य सेंग चालग लिवार फेरा जरू मंगा तुसी देख देरो दपंजाब टीवी हर खबरदा सच